महानगर में चारो धाना छेत्र में लागडाउन का कड़ाई से पालन करवाय जा रहा है लागडाउन एरिया में अनावश्य घूम रहे हैं लोगों का चालान किया गया जिसके समन्द में SSP डॉक्टर सुनिल गुपता ने बताए कि सासन द्वारा महानगर में चार धाना छेत्रों में लागडाउन लगाय गया है जिससे कि कोरोना संक्मर को फैले से रोका जा सके बीते दिनों में कोरोना मरीजों की संक्या बढ़ी और जनपद में नौसोपचास से अधिक लोग शहर छेत्र से कोरोना प्रभावित हैं और शहर छेत्र में मरीजों की संक्या बहुत तीजी से बढ़ रहा है लोगों से अपील है कि लागडाउन का पालन करें घरों में रहें सुरक्षित रहें और मास्क का प्रियोग करें और लागडाउन को सफल बनाने में पुलिस और प्रशासन का सहीयोग करें इस संबन में गुरकपूर न्यूस से बात करते हुए एससपी डॉक्टर सुनेल गुपता ने कहा आमिल या बुलिस और भागड़ कहा ऐसा script ् मिल्स कर ठार मैं घर्रा हुए या मुझा राकटिय है बलाएं भाई लांary नाज से बड़त बते हतना कैसे बड़त अजकन रादन से मेर हो नाज से ए नाज से बड़त बनाई है बोछान बादन शेयो कांए करने है याप मरस अफिल है, आपर से निमेदर है, सबमन ध्हान दीटिए, मैं शोळायो, समासित मुविग टिर्म जरूरी हो, तभी हिस्टल कङी कदेगे, अ्लावक्स सब्सक्तर्स हाल कदेगे, तब मैं धक्म भान जिग्रा, तब मैं अब्राइब छागे से जग्ठीर. यह लगाया गया है यह लगाया गया है क्योंकि यहाँ प्रकुब लगातार बढ़ रहा है अभी कल भी सेकड़ों की संख्या में लोग 132 लोग पूरे जिले में करोना प्रभावित एकी दिन में निकले हैं उसके पहले भी लिख ले हैं और आज की डेट में साड़े नौ सो से अधिक लोग करोना प्रभावी थे हैं पूरे जनपद में और ये शेहरी छेतर जो खासतोर से अर्बन छेतरे बहुत तेजी से प्रसार कर रहा है और ये अभी तक के ये जानलेवा है मैं लोगों से यही अपिल करूँगा इसका कोई इलाज नहीं है दो गच की दूरी मास्क है जरूरी यही इसका एक सबसे बड़ा संभावित इलाज है और मैं लोगों से गुजारिश करूँगा कि पुलिस और प्रसार्शन का सही होग करें